इस वक्त की बड़ी खबर उत्तराखंड से। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में टनल में फंसे मजदूरों के बाहर निकालने के लिए रेस्क्यू के ऑपरेशन को और तेज कर दिया है। ड्रिल मशीन के जरिए मलबा काटने की कोशिशें लगातार जारी हैं।
ड्रिल कर स्टील पाइप के जरिए सभी मजदूरों को सुरक्षित बाहर निकाला जाएगा। फिलहाल टनल में सभी 40 मजदूर सुरक्षित हैं। पाइपलाइन से मजदूरों को ऑक्सीजन और पानी पहुंचाया जा रहा है और ये पाइप सिल्कायरा पहुंच गए हैं और फिलहाल मलबे को हटाकर ड्रिलिंग मशीन का प्लेटफॉर्म तैयार हो गया है और इसी ड्रिलिंग मशीन के जरिए इन पाइपों को अंदर डाला जाए।
और फिर उन्हीं पाइपों के रास्ते मजदूरों को बाहर निकाला जाएगा। हालांकि ऑक्सीजन की लग जो सप्लाई है वो पहले दिन से ही वहां पर पहुंच चुकी है। आपको बता दें कि साढ़े चार किलोमीटर ये लंबा टनल था जिसका चार किलोमीटर का काम पूरा हो चुका था और जो लास्ट का आधा किलोमीटर था वहां मलबा गिरने की वजह से 40 से ज्यादा की संख्या में मजदूर अंदर फंस गए। कल मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी मौके पर पहुंचे भी थे। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, आईटीबीपी के जवान लगातार इस रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटे हुए हैं और ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये जो पाइप है, इसी पाइप के रास्ते आ, अब अंदर जो है वो डाला गया है टनल से और यहीं से लोगों को निकालने का काम शुरू किया जाएगा। ऑक्सीजन पहले ही पहुंचा दी गई है क्योंकि आ, अंधेरी टनल है, ऑक्सीजन की वहां पर कमी है। ऐसे में आ, पानी और ऑक्सीजन लोगों को मिलती रहे ताकि जब तक रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा ना हो जाए अंदर मजदूर सरवाइव कर सके।
और एक तरफ जहां मलबा हटाने का काम चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ सुरंग के दूसरे छोर पर पाइप डालने का काम भी किया जा रहा है। एनडीआरएफ सुरंग के अंदर फंसे 40 मजदूरों को निकालने के लिए 900 मिलीमीटर का स्टील पाइप डालने की कोशिश कर रही है।
अगर ये पाइप मलबे के दूसरे छोर तक बिछाने में कामयाबी मिल जाती है टीम को तो सभी मजदूरों को तुरंत बाहर निकाला जा सकता है। ये पाइप ढाई से तीन फीट चौड़ा होगा। स्टील का ये पाइप अंदर जैसे ही पहुंचेगा तो मलबा हटाए बिना ही अंदर फंसे मजदूरों को सुरक्षित निकाला जा सकता है। डिजास्टर मैनेजमेंट के सेक्रेटरी रंजीत सिन्हा ने कहा है कि आज रात या अगले दिन सुबह तक सबको बाहर निकाल लिया जाएगा, यानी कि एक से दो दिनों का वक्त, 48 घंटों का वक्त मैक्सिमम लग सकता है। और अगर ये पाइप अंदर आराम से चला गया तो मलबा भी नहीं हटाना पड़ेगा और मजदूरों को निकाल भी लिया जाएगा।
फिलहाल अभी जो हमारी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है लोगों को सेफ बाहर निकालना। दो तरह से हम कार्रवाई कर रहे हैं, तीन तरह से। एक तो सबसे पहले ऑक्सीजन अंदर भेजना, पानी, खाना वो भेजा जा रहा है पाइप के थ्रू। दूसरा है जो हम मटेरियल है उसको अभी जितना हम निकाल सकते हैं जेसीबी से या मशीनें जो हमारी ऑलरेडी है उससे हम निकाल रहे हैं। तीसरा देहरादून से ऑगर मशीन चली है जिससे कि हम बोर करेंगे, जैसे हम बनाते हैं ना सीवर लाइन बोर करके, उस तरह से बोर करेंगे और ढाई फीट डायमीटर का पाइप डालेंगे और उससे लोगों को हम निकाल लेंगे। तो ये जैसा बताया गया 24 घंटे वो लगेगा पाइप डालने में, बोर करके पाइप डालने में। तो कल रात तक या परसों सुबह तक हम उम्मीद कर रहे हैं लोग सेफली बाहर आ जाएंगे।